वेल्कम बैक, साइंटिस्ट ने कैंसल सेल्स को केल करने का और हमारे लिवर को बहुत सारी डेडली डिजीज से प्रोटेक करने का बहुत ही सिंपल बट एफेक्टिव वेर फाइंड आउट किया है टर्मरिक, टर्मरिक इंडियन मेडिसिन में लास्ट फोर थाउजन एर से यूज हो रही है But present time पर whole world is obsessed about turmeric Because turmeric has anti-cancer properties Turmeric का एक active ingredient जिसको curcumin क्याते हैं उसमें ये property होती है Turmeric has so many magical properties Anti-fungal है, anti-bacterial है, anti-cancer है, anti-oxidant है, anti-inflammatory है But curcumin के साथ एक problem है, curcumin के साथ एक प्राप्लम है, curcumin बहुत कम है मतलब turmeric powder किसी भी फर्म में लेते हैं तो blood के अर्दर curcumin बहुत ही कम अमाउंट में पहुच पाता है तो ऐसे कौन से methods हैं जिससे हम ब्लड में इसकी solubility बढ़ा सकते हैं और curcumin कैसे cancer cell को किल करता है, इसके बारे में आज बात करते हैं अपने अकसरे नाम सुने होंगे antioxidant और anti-inflammatory तो antioxidant और anti-inflammatory होने का मतलब क्या होता है anti-inflammatory, inflammation हमारी बॉड़ी के लिए अच्छा है क्यों? जैसे ही हमारी बॉड़ी में कोई भी foreign invader अटेक करते हैं जैसे bacteria, virus, fungal infection तो हमारी बॉड़ी react करती है और हमारी बॉड़ी हमको protect करती है इन foreign invader से और बॉड़ी में inflammation होता है या फिर अगर कोई injury हो गई है, कोई cell injury है या कोई भी बॉड़ी में injury हो गई तो उसको repair करने के लिए इन्फलमेशन helpful है बट अगर यही inflammation बॉड़ी में बहुत long time तक survive करता है तो यह हमारी बॉड़ी के लिए harmful हो जाता है तो जो इन्टी इन्फलमेटरी प्रापर्टी है जाम रिक्की वो हमारी बॉड़ी को protect करती है तो एन्टी ओक्सिडेंट होने का क्या मतलब है हमारी बॉड़ी में अगर कोई भी free radicals enter करता है through radiation और कोई किसी भी method से तो यह free radicals हमारी cells के लिए harmful है और हमारी cell को damage करते है तो जब भी हम कोई antioxidant use करते है तो वो antioxidant हमारी body को उन free radicals से protect करते है और उन free radicals को body से remove करते है यह free radicals cancer भी body में कर सकते है body में किसी भी cell को growth करने के लिए ATP और blood supply चाहिए curcumin ATP synthase जो की cancer cells को ATP provide करेगा उसको target करता है और ATP के formation से रोपता है इससे cancer cells को ATP नहीं मिल पाती है वो staff करती है और वो धीरे धीरे खतम हो जाती है curcumin body में cancer की blood supply को बनने से भी रोपता है और blood supply को भी stop करता है curcumin body में epithelial growth factor जो की बात में जाके cancer cells की blood supply बनाते है उनको stop करता है उनको target करता है तो इसके थूँ cancer cell को nutrition ही नहीं मिल पाता है curcumin ना सिफ cancer cell को kill करता है cancer से हमारी body को protect करता है बलकि ये as a drug chemo therapy में भी काफी यूसफुल है और जो radiation therapy दी जाती है cancer के treatment में उसमें बाकी cells को होने वाले damage को भी turmeric रोपती है का क्यूमीन हमारी normal cell को protect करता है और स्पेसिफिक्ली ये cancer cells को ही target करता है और यही useful thing है जो हम के chemo therapy या जो भी cancer की drug में ढून रहे होते हैं कि हमारी normal cells को वो drug effect नहीं करें सिर्फ cancer cell को ही target करें करता है curcumin body में metastasis को भी रुपता है cancer के cancer का metastasis का meaning है cancer blood के थुरू या lymph के थुरू पूरी बाडी में spread कर सकता है तो curcumin body में cancer के spread को भी stop करता है curcumin के full benefit को हम experience नहीं कर पाते हैं क्योंकि जो हम turmeric powder use करते हैं उसमें curcumin का amount बहुत कम होता है 3% by weight इसका मीनिंग है अगर हम 100 g of turmeric powder यूज करते हैं तो उसमें 3 g of curcumin ही present होता है सेकिन जो curcumin होता है उसका body में absorption बहुत कम होता है तो अगर हमें उसके full benefits को experience करना है तो कौन से methods है फिर्स्ट आप इसको black paper के साथ ही उस करिए black paper में piperine होता है piperine curcumin का absorption 2000% बढ़ा देता है तो जब भी आप turmeric यूज करें उसे आप black paper के साथ यूज करें second method है curcumin जो होता है वो fat में soluble है तो आप जब भी curcumin यूज करें या turmeric powder यूज करें तो ट्राय करें उसको अगर आपको उसके full benefit चाहिए तो आप उसको high fat food के साथ या अगर आप milk में ले रहे हैं तो try करें की आप full fat milk that's all for this video अगर आपको ये information पसंद आई तो just like my video and don't forget to subscribe to my channel on the screen